नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। cg tet 2022 या सी टेट 2022 या shikshak bharti की तैयारी में लगे हुए हैं तो यह वीडियो आपके लिए उपयोगी है। बाल विकास व शिक्षा शास्त्र का प्रैक्टिस सेट का पार्ट 14 है, जिसमें ऑलरेडी पार्ट 1 से पार्ट 13 तक का वीडियो अपलोडेड है, जो यहाँ पर एक आई बटन के माध्यम से आपको मिल जाएगा। महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन है जो अन्य टीटी परीक्षाओं में जितने भी टीटी परीक्षाएं होती हैं तथा shikshak bharti परीक्षाएं होती हैं वहाँ से प्रश्नों को संकलित किया गया है। तो चलिए देखते हैं आज का प्रश्न क्या है। बी एफ स्किनर का टेंटोफोन किसका आकलन करता है? मानसिक स्तर का, व्यक्तित्व का, अधिगम स्थानांतरण का, उपरोक्त सभी का। आप भी उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखते जाइए और लाइव चैट में लिखते जाइए और अंत में ये भी बताएं कि बताए गए उत्तर में से आपके कितने उत्तर सही होते हैं। साथ ही आपको कोई डाउट है या कोई सजेशन है वो लिख सकते हैं। कोई प्रश्न का उत्तर में आपको लगता है उत्तर ये नहीं ये होना चाहिए तो उसको भी नीचे लिखें, डिस्कशन करें और एक कंक्लूजन पे पहुँचें। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है इसका वो है व्यक्तित्व का। प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक एन ए क्राउडर किस प्रकार के अनुदेशन के जनक थे? शाखात्मक अभिक्रमित अनुदेशन के, अनुकूलित अभिक्रमित अनुदेशन के, श्रृंखला अभिक्रमित अनुदेशन के, उपरोक्त सभी के। इसका आंसर क्या है? शाखात्मक अभिक्रमित अनुदेशन के। साइमन बीने के अनुसार बुद्धि क्या है? पहचानने तथा सुनने की शक्ति, केवल सुनने की शक्ति, केवल पहचानने की शक्ति, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या है? पहचानने तथा सुनने की शक्ति। किस प्रकार के एक अध्यापिका बच्चों को बेहतर समस्या समाधानकर्ता कर बनने में सहायता कर सकती है? बच्चों को विविध प्रकार की समस्याओं का समाधान करने के मौके देना तथा हल करते समय सहायता करना, पाठ्य पुस्तक में समस्याओं को उत्तर देखने के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करना, सभी समस्याओं को सही हल प्रदान करना जो छात्रों के सामने खड़ी है, समस्याएं हल करने के लिए पुरस्कार देना। इसका सही आंसर है बच्चों को विविध प्रकार की समस्याओं का समाधान करने के मौके देना तथा हल करते समय सहायता करना। छात्रों के बीच व्यक्तिगत भेद शामिल करने का आधार हो सकता है शिक्षण के कई तरीके, आकलन के कई तरीके, बहु आकलन, ए और बी दोनों, एक और दो मतलब ए और बी दोनों। तो इसका सही आंसर क्या है? ए और बी दोनों, एक और दो दोनों मतलब ए और बी दोनों। ठीक, अगला देखते हैं। खाली स्थान व्यक्तित्व के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आनुवांशिकता, पर्यावरण, आनुवांशिकता और पर्यावरण का मिश्रण, परीक्षाओं की संख्या। इसका आंसर क्या है? सरल है। इसका आंसर क्या है? आनुवांशिकता और पर्यावरण का मिश्रण। बाह्य अभिप्रेरणा में शामिल है प्रशंसा और दोषारोपण, प्रतिस्पर्धा, पुरस्कार और दंड, परिणामों का ज्ञान।
तो अब विकल्प है एक और तीन, एक दो और तीन, केवल दो, एक दो और चार। इसका सही आंसर क्या है? एक दो तीन और चार, मतलब ये सभी। रेवेन का प्रगतिशील साचा आरपीएम परीक्षण खाली स्थान परीक्षण का उदाहरण है। मौखिक बुद्धि लब्धोक, संस्कृति मंद बुद्धि लब्धोक, गैर समूह बुद्धि लब्धोक, व्यक्तित्व। क्या लगता है आंसर? संस्कृति मुक्त बुद्धि लब्धोक। ठीक है। सीखने के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सत्य है? सीखना शिक्षार्थी के पूर्व ज्ञान पर आधारित नहीं है। सीखना एक निष्क्रिय ग्रहणशील प्रक्रिया है। सीखना कौशलों के संचय के समान है। सीखने को सामाजिक क्रियाएं सुविधा देती हैं। सही आंसर क्या है? सीखने को सामाजिक क्रियाएं सुविधा देती हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक महत्वपूर्ण गतिविधि बच्चों को सीखने के लिए सक्षम बनाती है? संवाद, पुरस्कार, व्याख्यान, निर्देश। क्या है सही आंसर? संवाद। स्किनर के अनुसार भाषा की अवाप्ति होती है अनुकरण द्वारा, संज्ञानात्मक प्रतिनिधित्व द्वारा, उद्दीपक अनुक्रिया प्रतिमान द्वारा, क्लासिकी अनुबंधन द्वारा। क्लासिकी अनुबंधन के द्वारा। माता पिता से वंशजों में स्थानांतरित होने वाले लक्षणों को कहा जाता है पर्यावरण, आनुवांशिकता, जीन, होम्योस्टेसिस। सरल है, इसका आंसर क्या है? लिखो, आनुवांशिकता। बालक का स्वास्थ्य, शारीरिक विकास उसके सही विकास के लिए एक महत्वपूर्ण शर्त है। यह कथन किसका है? यह कथन असत्य है क्योंकि शारीरिक विकास किसी भी तरह से दूसरे क्षेत्र के विकास को प्रभावित नहीं करता। गलत हो सकता है क्योंकि शारीरिक विकास में विभिन्नता होती है। सत्य है क्योंकि शारीरिक विकास विकास क्रम में सबसे ऊपर होता है। सत्य है क्योंकि शारीरिक विकास दूसरे क्षेत्र के विकासों से संबंध रखता है। क्या है इसका आंसर? सत्य है क्योंकि शारीरिक विकास दूसरे क्षेत्र के विकासों से संबंध रखता है। निम्नलिखित में से कौन सा अवलोकन गार्डनर की बहुबुद्धि के सिद्धांत का समर्थन करता है? मस्तिष्क के एक भाग में हुई क्षति केवल एक योग्यता को प्रभावित करती है, न कि संपूर्ण मस्तिष्क को। बुद्धि विश्लेषणात्मक, रचनात्मक और व्यवहारात्मक बुद्धियों के बीच अंतःक्रिया है। विभिन्न बुद्धि बुद्धियों अपने स्वरूप को पढ़ान क्रमात्मक है। अनुदेशों को तैयार तैयार करते समय शिक्षा को शैक्षणिक खोज के किसी विशिष्ट सिद्धांत का अनुपालन करना चाहिए। सही आंसर क्या होना चाहिए? सही आंसर है मस्तिष्क के एक भाग में हुई क्षति केवल एक योग्यता को प्रभावित करती है, न कि संपूर्ण मस्तिष्क को।
मोहित को बच्चों को पढ़ाना पसंद है, इसलिए वह बीएड की प्रवेश परीक्षा के लिए खूब परिश्रम तैयारी कर रहा है। वह खाली स्थान अभिप्रेरित है, आंतरिक रूप से, बाह्य रूप से, सक्रिय रूप से, बौद्धिक रूप से। क्या हो सकता है इसका आंसर? आंतरिक रूप से। अधिगम सिद्धांत के संदर्भ में स्कैफोल्डिंग संकेत करता है अनुरूपित शिक्षण, पूर्व अधिगम का पुनरावृत्ति, वयस्कों द्वारा अधिगम में अस्थायी सहायता, छात्रों द्वारा की गई गलतियों के कारणों का पता लगाना। इसका आंसर क्या हो सकता है? वयस्कों द्वारा अधिगम में अस्थायी सहायता। मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए शिक्षार्थियों की त्रुटियां निकालना, शिक्षार्थियों की उपलब्धियां मापना, यह निर्णय करना कि क्या एक विद्यार्थी को अगली कक्षा में उन्नत करना चाहिए, अधिगम की कमियों का पता लगाना और उन्हें दूर करना। इसका आंसर क्या होना चाहिए? अधिगम की कमियों का पता लगाना और उन्हें दूर करना। सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए सबसे उपयुक्त तार्किक आधार है अधिगम के एक से अधिक पहलुओं का आकलन करना, मूल्यांकन के अवसरों का अधिक अधिकतमीकरण, मानव व्यक्तित्व की समग्र प्रकृति, शिक्षकों पर बोझ बढ़ाना। क्या हो सकता है इसका आंसर? अधिगम के एक से अधिक पहलुओं का आकलन करना। एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है प्रतियोगिता की भावना को, सहयोग की भावना को, प्रतिद्वंद्विता की भावना को, तटस्थता की भावना को। इसका आंसर क्या हो सकता है? सहयोग की भावना को। ठीक है, राइट आंसर है। आज के वीडियो में इतने ही प्रश्न। आगे और वीडियो देखने के लिए लाल कलर का SUBSCRIBE बटन दबाइए, उसके बाद घंटी का चिन्ह दिखेगा उसे दबाइए। इससे आपको आगे के वीडियो की जानकारी मिलेगी, नोटिफिकेशन मिलेगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि हमें प्रेरणा मिले और हम और आगे भी काम करते रहें। आप SHARE कीजिए इसको व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम और जहां भी आप करना चाहें। नीचे कमेंट बॉक्स में वहां पे आप अपनी बातें लिखें। इस वीडियो में बताए गए उत्तर के अनुसार आपके कितने उत्तर सही हैं वो बताएं, और किसी प्रश्न के उत्तर में लगता है ये नहीं ये होना चाहिए उसे भी आप मेंशन करें, कमेंट बॉक्स में लिखें, डिस्कशन करें और एक कंक्लूजन में पहुंचें। आपको एक ऐसा बटन दिखेगा, उसे क्लिक करने से डिस्क्रिप्शन खुलेगा जहां फेसबुक, टेलीग्राम और अन्य लिंक हैं, अन्य वीडियो के लिंक हैं, तो उसे भी देख सकते हैं। धन्यवाद।